हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, मजेदार। Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। तो जैसा कि आपको पता है, we have started the thirteenth chapter, वहां पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एंड Communication वाला पार्ट, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वाला पार्ट हम लोग ने ऑलरेडी देख लिया, एक बेहतरीन वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है, ऑलरेडी अपलोडेड है, शायद तक तुम लोग ने देख लिया होगा, नहीं देखा होगा तो सबसे पहले वो जाके देखिए और बाद में यहां पे आइए, क्योंकि यहां पे हम लोग बात करने वाले हैं Communication वाली बात। ओके, यहां पे हम लोग Communication का डिस्कशन करने वाले हैं। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, बहुत ही इजी टॉपिक है और तुम लोग कहीं ना कहीं डे टू डे लाइफ से इसको रिलेट कर सकते हो, तो तुमको समझने में भी बहुत आसानी होगी। ओके, देखो, जब कभी हम लोग Communication की बात बोलते हैं कि भाई Communication की बात हो रही है, तो Communication is nothing but exchange of information. Okay भाई, Communication का मतलब क्या होता है? It is a it is a exchange of information, है ना, in terms of anything. Okay, वो कुछ भी हो सकता है, वो इंफॉर्मेशन कुछ भी हो सकता है। That is in the form of word, that is in the form of text, that is in the form of video, that is in the form of image. Okay, किसी भी फॉर्म में अगर हम लोग इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर रहे हैं, सो उस पार्ट को बोला जाता है Communication. उस पार्ट को क्या बोला जाता है? Communication. अब Communication में सबसे इंपॉर्टेंट होता है भाई वेव की कहानी, भाई कैसे वेव प्रोपोगेट करेंगे। तो ये ऑलरेडी हम लोग ने इसके पहले वाले वीडियो में देख लिया, लाइक तीन तरह के प्रोपोगेशन थे, space wave propagation, sky wave propagation और ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन। तो अगर अभी तक तुम लोग ने वो नहीं देखा है, तुमको नहीं पता वो क्या होता है, तो इसके पहले वाला वीडियो देख लो। ओके, अब अगर हम लोग देखें तो Communication में बहुत लोगों का नाम है। ओके, एक इंडियन नेम है, जैसे मैंने तुमको स्टार्टिंग में ही बताया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के इसमें, that is Bose sir, yes और no? Okay, JC Bose, yes और नो? सो वो है, वो नाम है। फिर हेनरिच हर्ट्ज का नाम है। ओके, कहीं ना कहीं फिर तुम्हारा uh, ये भी आता है, जेम्स मैक्सवेल का भी नाम आता है कहीं ना कहीं। ओके, सो बेसिकली जो वेव है, वेव के मदद से ही तो Communication हो पा रहा है, यस और नो? अब Communication, जैसे तुम मोबाइल पे बात कर रहे हो तो मोबाइल से क्या ही हो रहा है भाई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकल रहा है ना। Okay, that is called as wireless communication. भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकल रहा है ना, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या हो रहा है, हमारे पास वाले ट्रांसमीटर के पास पहुंच रहा है। तो एक्चुअल में देखने जाए तो वो भी वायरलेस नहीं है, क्योंकि वो वायरलेस तभी तक है जब वो तुम्हारे फोन से एक्चुअल तुम्हारे पास वाले एंटीना तक पहुंच रहा है, तभी तक वो वायरलेस है। उसके बाद वो through wire, through optic fibre वो ट्रैवल करता है, तुमको पता होगा ये चीज। ओके, सो, सबसे पहला है हमारा भाई ब्लॉक डायग्राम कैसे सिस्टमैटिक दिखता है। तो this is nothing but a block diagram of your communication part. क्या क्या चीजें रोल होती है, क्या क्या होता है इसमें, वो चीजें हम समझना चालू करते हैं। तो Communication के लिए सबसे पहला चीज हमको चाहिए इंफॉर्मेशन। ओके भाई, जो इंफॉर्मेशन है वो चाहिए, क्योंकि उसको ही हमको ट्रांसमिट कराना है, इंफॉर्मेशन को ही तो हमको ट्रांसमिट कराना है। तो ये इंफॉर्मेशन होना बहुत जरूरी है। अब जैसे ये इंफॉर्मेशन है मेरे पास, अब वो इंफॉर्मेशन को क्या करूंगा, एक अप्रोप्रिएट सिग्नल में कन्वर्ट करूंगा। ये सुनो, जैसे मान लो कि मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन, जैसे मेरे पास ये इंफॉर्मेशन है, ये पानी, अब ये पानी का फोटो मेरे को भेजना है, तो वो फोटो जब ट्रांसमिट होगा तो इन टर्म्स ऑफ फोटो तो ट्रांसमिट नहीं होगा, यस और नो, उसको किसी और फॉर्म में एनक्रिप्ट करना पड़ेगा। तो वो एक इलेक्ट्रिकल फॉर्म में एनक्रिप्ट करते हैं और वो कौन करता है, ट्रांसमीटर करता है। ट्रांसमीटर क्या करेगा, उसका फॉर्म कन्वर्ट करेगा और कन्वर्ट करके किसके पास भेजेगा भाई, चैनल के पास भेजेगा। And what is the channel? Channel is called as medium, इसको मीडियम भी बोला जाता है, मतलब किस मीडियम के थ्रू वो ट्रैवल हो रहा है, तो this is also called as medium. मान लो वो वायरलेस है या फिर वायर्ड है, तो किसके थ्रू वो ट्रैवल हो रहा है। ओके, अगर वायर के थ्रू ट्रैवल हो रहा है तो that wire act as a channel, that wire act as a channel. अब वो ट्रैवल होके किसके पास पहुंचेगा, रिसीवर के पास पहुंचेगा। ओके, और रिसीवर के पास जो सिग्नल आएगा उसको रिसीव्ड सिग्नल बोलते हैं। ट्रांसमीटर जो सिग्नल ट्रांसमिट करता है उसको बोलते हैं ट्रांसमिटेड सिग्नल, और रिसीवर जो सिग्नल रिसीव करता है उसको बोलते हैं रिसीव्ड सिग्नल। अब रिसीवर क्या करेगा, वो सिग्नल को रिसीव कर लिया, अब वो सिग्नल को रिसीव करेगा तो भाई वो फोटो के फॉर्म में तो रहेगा नहीं, वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में रहेगा। तो रिसीवर क्या करेगा, वापस उस इलेक्ट्रिकल फॉर्म को कन्वर्ट करेगा, वापस ये तुम्हारा बोलते हैं ना एनकोड करेगा, और एनकोड करने के बाद डी सॉरी ये एनकोड करेगा, ये डिकोड करेगा। रिसीवर क्या करेगा, डिकोड करेगा और वापस उसको इमेज बनाएगा, और वो इमेज किसके पास चला जाएगा, यूजर के पास चला जाएगा। मतलब जिस यूजर को उस सिग्नल की जरूरत थी, मतलब जिसको तुमको वो इंफॉर्मेशन पहुंचानी थी, जिस तक तुमको वो इंफॉर्मेशन पहुंचानी थी उस तक वो इंफॉर्मेशन पहुंच जाएगा। ओके, अब इस दौरान बीच में एक और चीज आता है, that is called noise. Noise क्या है भाई, नॉइज एक अनवांटेड सिग्नल है, एक इंटरप्शन है जो कि तुम्हारे चैनल में आ जाता है। ओके, मतलब वो आवाज हो सकता है या फिर कभी कोई बोलते हैं ना सिग्नल लॉस्ट हो जाता है तो इमेज कंप्लीट नहीं जाता, कोई किसी भी तरह का अनवांटेड सिग्नल जो तुम्हारे चैनल में आ जाए और साथ में तुम्हारे मैसेज सिग्नल के साथ ट्रैवल हो जाए, that is called noise, unwanted signal. ये क्या होता है, unwanted signal. So this is nothing but a process. ये पूरा का पूरा प्रोसेस है और ये पूरा का पूरा ब्लॉक डायग्राम है तुम्हारे सामने, ऐसे कम्युनिकेशन काम करता है। ओके, सो तुमको चाहिए तो तुम लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ओके, पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझ आया कैसे काम करता है आ, ये कम्युनिकेशन पार्ट। अब अगर हम लोग देखने जाए तो बेसिकली दो तरह के कम्युनिकेशन होते हैं। अगर तुम लोग ध्यान से देखने जाओ तो दो टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं। ओके, एक कम्युनिकेशन होता है that is called as point to point communication, और एक कम्युनिकेशन होता है that is called as broadcast communication. Okay भाई, एक कम्युनिकेशन क्या होता है, एक होता है पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन और एक होता है ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन। ओके, सो क्या होता है point to point communication? Point to point मतलब मान लो तुम तुम्हारे दोस्त से बात कर रहे हो, मतलब यहां पे एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर है, तो जब कभी भी एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर के बीच में कम्युनिकेशन हो रहा हो ना, that is called as point to point communication. Okay, the communication between the communication between, यहां पे डबल एम आएगा देख लेना, हाँ, the communication between one transmitter.
and one receiver. भाई एक ट्रांसमीटर और एक ही रिसीवर होगा वहां पे, and that communication is called as point to point communication. Okay, जैसे तुम्हारा, तुम्हारे दोस्त के साथ तुम लोग टेलीफोनिक बात कर रहे हो, ओके, मोबाइल पे फोन लगाया तुम्हारे दोस्त को बात कर रहे हो, that is nothing but a point to point communication. तुम तुम्हारे दोस्त के साथ बैठ के बात कर रहे हो, ओके, सिंगल दोस्त है तुम्हारा, तो वो तुम जो बात कर रहे हो that is called point to point communication. Okay, next आता है broadcast communication. What is this broadcast communication? भाई ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन में क्या होता है? तो ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन में होता है कि वहां पे एक ट्रांसमीटर रहेगा, वन ट्रांसमीटर, बट जो रिसीवर रहेंगे ना वो बहुत रिसीवर रहेंगे, मेनी रिसीवर। ओके, जो रिसीवर रहेंगे वो बहुत सारे रिसीवर रहेंगे। मतलब मान लो कि कहीं पे एक मैच चल रहा है, अब वो मैच को मैं ट्रांसमिट करा रहा हूं तो कम्युनिकेशन हुआ ना। अब वो मैच एक साथ बहुत लोग देख रहे हैं, मैच एक ही जगह चल रहा है भाई, ट्रांसमीटर एक ही है बट रिसीवर बहुत सारे हैं, that is called broadcast communication. Okay, मतलब क्या होता है, एक साथ सारे लोग इंफॉर्मेशन देख रहे हैं, सेम इंफॉर्मेशन देख रहे हैं, that is called broadcast. जैसे अब ये वीडियो, ये वीडियो अकेला मैं बना रहा हूं, अकेला मैंने अपलोड किया, बट इसको देखेंगे बहुत लोग, अब बहुत लोग देखेंगे तो that all लोग बिकम the receiver और मैं हो गया ट्रांसमीटर। तो एक अकेला ट्रांसमीटर और इतने सारे रिसीवर्स, ओके, तो इसको बोलते हैं broadcast message. Okay, broadcast communication. Okay, message नहीं, मैसेज तुम्हारे इसमें आता है, व्हाट्सएप में भी आता है, देखो। ओके, ब्रॉडकास्ट करना है ना भाई, अगर सेम मैसेज मेरे को बहुत लोगों को भेजना है तो मैं ब्रॉडकास्ट कर देता हूं। क्लियर, बात समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? दो टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं, एक होता है पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन और एक होता है ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन। दोनों कम्युनिकेशन समझ में आया? यस और नो? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। Next, next is common term. ये सारे कॉमन टर्म हैं जो हमको काम आते हैं कम्युनिकेशन में। ओके, बहुत सारे बेसिक टर्म है जो कि कहीं ना कहीं हम लोग ने सुना है और कहीं ना कहीं तुम लोग ने कहीं ना पढ़ा होगा, सुना होगा थोड़ा बहुत। ओके, बेसिक इंफॉर्मेशन है कम्युनिकेशन जानने के लिए भाई, ये बेसिक इंफॉर्मेशन तुमको जानना जरूरी है। ओके, हम्म, तो एक एक करके देखेंगे। सबसे पहला बात करेंगे सिग्नल का। ओके, बेसिकली सिग्नल तुमको पता होता है भाई, सिग्नल क्या होता है। अगर मेरा जो मैसेज है वो किसी फॉर्म में ट्रैवल करना रहता है, बराबर भाई। अब मेरा जो फोटो है वो एक्चुअल फोटो तो जा नहीं सकता, वो किसी फॉर्म में ट्रैवल होगा, तो वो जिस फॉर्म में कन्वर्ट होता है ना, that is called as signal, that is called as signal. अब सिग्नल भी दो तरह के होते हैं, एक होता है तुम्हारा एनालॉग सिग्नल और एक होता है तुम्हारा डिजिटल सिग्नल। क्या होता है? एनालॉग सिग्नल और डिजिटल सिग्नल। एनालॉग सिग्नल क्या भाई, जिसका एम्पलीट्यूड चेंज हो रहा है, ओके, ऐसा ये होता है तुम्हारा एनालॉग सिग्नल, जिसका एम्पलीट्यूड क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। डिजिटल सिग्नल बोले तो तुम्हारा 1010 वाला, मतलब ऐसा, ओके, मतलब वो वहां पे जो इंफॉर्मेशन ट्रैवल हो रहा है वो बाइनरी नंबर में ट्रैवल हो रहा है, वन जीरो वन जीरो, मतलब उसके दो ही आ, ये हैं, क्या बोलते हैं, सिग्नल है, वन है और जीरो है, उसी फॉर्म में वो ट्रैवल हो रहा है, that is called digital signal. Okay, तो दो तरह के सिग्नल होते हैं, एक होता है एनालॉग सिग्नल और एक होता है डिजिटल सिग्नल। नेक्स्ट आता है ट्रांसमीटर। भाई ट्रांसमीटर क्या होता है? ट्रांसमीटर एक डिवाइस है जो क्या करता है भाई, सिग्नल को ट्रांसमिट करता है, और ट्रांसमिट करने से पहले वो क्या करता है, उसको अप्रोप्रिएट फॉर्म में चेंज करता है। ओके, मतलब वहां पे क्या होगा, वहां पे भाई मेरा जो मैसेज सिग्नल, जैसे मैं बोल रहा हूं, तो अब मैं जो बोल रहा हूं वो साउंड है, तो वो साउंड को एक अप्रोप्रिएट इसमें कन्वर्ट करता है, that is called as transmitter. मतलब जिस फॉर्म में उसको ट्रैवल किया जा सकता है, भाई उसको इलेक्ट्रिकल फॉर्म में ट्रैवल किया जा सकता है तो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, उसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में ट्रैवल किया जा सकता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में वो कन्वर्ट करेगा। ओके, एक्चुअली में ट्रांसमीटर भी ये नहीं करता, ये एक्चुअल में करता है ट्रांसड्यूसर। ये है ट्रांसड्यूसर, और ट्रांसड्यूसर तुम्हारे ट्रांसमीटर में लगा होता है। ट्रांसड्यूसर क्या करता है, ये चेंज करता है एक form of energy into another form of energy, मतलब ये एनर्जी के फॉर्म को चेंज करता है। मतलब मान लो कि मैं बोल रहा हूं तो बोल रहा हूं तो साउंड एनर्जी है, अब ये साउंड एनर्जी को क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा किसमें, इलेक्ट्रिकल फॉर्म में। तो जब ये एनर्जी के फॉर्म को चेंज करता है ना, that is called as transducer. उसको क्या बोलते हैं हम लोग, उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसड्यूसर। क्लियर बात समझ आया? तो ट्रांसड्यूसर ट्रांसमीटर में भी लगा होता है और ट्रांसड्यूसर रिसीवर में भी लगा होता है। जब रिसीवर क्या करता है, सिग्नल को रिसीव करता है, तो वो सिग्नल को जब रिसीव कर रहा है तो वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में रिसीव कर रहा है। अब इलेक्ट्रिकल फॉर्म में अगर मेरे को कोई सुनाई देगा, कुछ आवाज आएगा क्या, नहीं आएगा। तो ट्रांसड्यूसर वापस क्या करता है, उस इलेक्ट्रिकल फॉर्म को रिकन्वर्ट करता है किसमें, साउंड वेव में, और फिर मुझे वो साउंड वेव सुनाई देता है। ओके, तो ट्रांसड्यूसर दोनों में होता है, ट्रांसमीटर में भी होता है और रिसीवर में भी होता है। क्लियर बात समझ आ गया। Next is noise. Noise क्या होता है, हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। भाई ये क्या है, एक अनवांटेड सिग्नल है, अनवांटेड इंफॉर्मेशन है जो during the process of communication कहीं ना कहीं से आ जाता है, जो हमारा हमने नहीं भेजा बट कहीं ना कहीं ड्यूरिंग बीच में कहीं ना कहीं आ गया। वो अनवांटेड वॉइस हो सकता है, अनवांटेड बोलते हैं ना, कहीं ना कहीं इमेज खराब करने वाली बात हो जाती है, मतलब जो इमेज हमने भेजा है वो कहीं ना कहीं खराब हो जाती है, आधा इमेज आता है कभी कभी, तो वो क्यों हो रहा है, because of the noise, because of the noise. Next is amplification. देखो नाम में ही एम्पलीफिकेशन दिख रहा है, मतलब क्या है एम्पलीफिकेशन का मतलब क्या होता है, एम्पलीट्यूड को बढ़ाना, एम्पलीट्यूड का जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ाना। मतलब कभी-कभी ऐसा होता है कि जो सिग्नल है उसके पास उतना ज्यादा एम्पलीट्यूड नहीं है जिस एम्पलीट्यूड से वो ट्रांसमिट हो सके, तो उस सिग्नल के स्ट्रेंथ के, उसके एम्पलीट्यूड को बढ़ाना is called as amplification. जैसे तुम्हारा speaker, speaker is also amplification. जब मैं माइक पे बोलता हूं हेलो, तो मैं धीरे से बोल रहा हूं हेलो, बट जब लोगों को सुनाई देता है तो बहुत तेज सुनाई देता है, because of that amplification. Okay, वो स्पीकर भी एक तरह का एम्पलीफिकेशन है। तो जब कभी भी सिग्नल का एम्पलीट्यूड बढ़ाना है ना, तो हम लोग उस प्रोसेस को बोलते हैं एम्पलीफिकेशन। क्या बोलते हैं, एम्पलीफिकेशन।
Next is nothing but a range. Okay, next is nothing but a range. भाई रेंज क्या होता है? रेंज अगर हम लोग देखने जाए तो बेसिकली जहां पे जितने मतलब जिस डिस्टेंस तक तुम क्या कर रहे हो, सिग्नल को ट्रांसमिट करा रहे हो, मतलब the distance between transmitter and receiver, that is called as range. मतलब यहां से सिग्नल ट्रांसमिट हुआ, रिसीवर तक पहुंचा without any help, that is called range. भाई मतलब ये ट्रांसमीटर का उतना रेंज है, उतने दूर तक वो डिस्टेंस को क्या कर सकता है, उतने दूर तक वो सिग्नल को क्या कर सकता है, ट्रांसमिट कर सकता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं range. Okay, these are the basic terms, ये सारे बेसिक टर्म्स है। इसका जो डेफिनेशन है तुम्हारे बुक में बहुत बेहतरीन तरीके से नंबर वाइज दिया हुआ है, तो वो जाके रीड कर लेना एक बार। ओके, वहां पे इसलिए मैं लिखा नहीं रहा हूं, मैं बता दे रहा हूं, समझा दे रहा हूं, वो चीज वहां पे लिखी हुई है इसलिए मैं बता नहीं रहा हूं, वो चीज लिखा नहीं रहा हूं वो चीज। ओके, बात समझ में आया रेंज क्या होता है। नेक्स्ट बात करेंगे मॉड्यूलेशन। ओके, देखो यहां पे हम लोग ने जो बात किया ना एम्पलीफिकेशन, कहीं ना कहीं मॉड्यूलेशन भी वही है, बट एम्पलीफिकेशन सिर्फ बात होता है भाई एम्पलीट्यूड की स्ट्रेंथ बढ़ाने को, बट मॉड्यूलेशन में क्या होता है कि यहां पे हम लोग फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड और फेज तीनों का मॉड्यूलेशन कर सकते हैं। मतलब मान लो मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन है, अब उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम है, अब उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम है तो उसको मैं ट्रांसमिट नहीं करा सकता, अब मैं उसको ट्रांसमिट नहीं करा सकता तो मैं क्या करता हूं, मैं वहां पे करता हूं फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। क्या करता हूं, फ्रीक्वेंसी, एफएम, एफएम तुम लोगों ने सुनते हो ना, यस no, that FM is nothing but a frequency modulation. तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन करता हूं, उसका स्ट्रेंथ बढ़ जाता है और बाद में मैं वो सिग्नल ट्रैवल कर रहा हूं, बाद में वो जो सिग्नल है उसको ट्रांसमिट कराता हूं। तो ये जो प्रोसेस है that is called as modulation. उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, मॉड्यूलेशन। तो तीन तरह के मॉड्यूलेशन है, एक है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, दूसरा है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन और तीसरा है तुम्हारा फेज मॉड्यूलेशन। ओके, तो तीनों, अगर तीनों मेरे को मॉड्यूलेट कराना है तो मैं तीनों चीज से मॉड्यूलेट करा के क्या कर सकता हूं, सिग्नल को ट्रांसमिट करा सकता हूं। अब सिग्नल ट्रांसमिट तो करा दिया भाई, मॉड्यूलेशन तो हो गया, बट जिस फॉर्म में सिग्नल आया है, जिस फ्रीक्वेंसी से सिग्नल आया है, वो उसका ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी तो नहीं था, तो वहां पे वापस एक प्रोसेस होता है that is called as demodulation, और ये होता है रिसीवर के एंड पे। ये कहां होता है, ये रिसीवर के एंड पे होता है डीमॉड्यूलेशन। ओके, रिसीवर के एंड पे डीमॉड्यूलेशन होता है। वहां पे क्या होता है भाई, जिस फॉर्म में ओरिजिनली वो सिग्नल था उस फॉर्म में, उस फ्रीक्वेंसी में वापस ओरिजिनली उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है। That process is called as demodulation. उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डीमॉड्यूलेशन। क्योंकि जब फ्रीक्वेंसी आई थी तो वो उसका ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी नहीं था ना, वहां पे मॉड्यूलेशन किया गया था भाई, फ्रीक्वेंसी का स्ट्रेंथ बढ़ाया गया था, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, मॉड्यूलेशन बोलते हैं। बट क्या हुआ, जब वो मेरे पास पहुंच गई, अब मेरे पास पहुंच गई तो उसका ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी आना चाहिए ना, तो ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी के लिए वापस वहां पे डीमॉड्यूलेशन होता है। तो that process is called as demodulation. Clear, बात समझ में आ गई। Next is nothing but repeaters. Okay, repeater क्या होता है भाई, मान लो कि अगर मेरे को ट्रांसमीटर और रिसीवर है, ओके, मतलब मान लो यहां पे ट्रांसमीटर है और यहां पे रिसीवर है। अब ट्रांसमीटर और रिसीवर के बीच में ट्रैवल कराना है तो बहुत दूर दूर है ना ये, तो बीच में क्या करते हैं हम लोग, रिपीटर्स लगाते हैं। मतलब बीच में हम लोग एंटीना लगाते हैं जिनके पास एक तरह से एक साइड से वो ट्रांसमिट कराता है, मतलब रिसीव करता है और दूसरे से ट्रांसमिट कर देता है, एक तरह से रिसीव कराता है, दूसरे जगह से ट्रांसमिट कर देता है। मतलब ज्यादा दूर तक अगर मेरे को सिग्नल को ट्रैवल कराना है तो ज्यादा दूर तक ट्रैवल कराने के लिए मेरे को बीच बीच में तुम लोगों ने देखा रहेगा एंटीना लगा होता है, बीच बीच में टावर्स लगे होते हैं। वो टावर्स क्या होते हैं? That is called repeaters. भाई रिपीटर्स बोले तो क्या, ट्रांसमीटर कौन होगा? वो जो ट्रांसमिट कर रहा है। रिसीवर कौन? वो जो रिसीव कर रहा है। बट वो ट्रैवल कराने के दौरान बीच में बहुत सारे टावर्स यूज होते हैं ना भाई, डायरेक्टली थोड़ी जाता है, उतना लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रैवल नहीं कर सकता। बीच में पहले एक ट्रांसमीटर मतलब एक टावर तक जाएगा, वो क्या करेगा, रिसीव करेगा, फिर वो ट्रांसमिट करेगा, फिर दूसरा वाला टावर रिसीव करेगा, फिर वो ट्रांसमिट करेगा। तो ये जो बीच वाले पार्ट है इनको रिपीटर्स बोला जाता है। ये पहला वाला तो ट्रांसमीटर हो गया, लास्ट वाला रिसीवर हो गया, बट बीच में भी तो यूज हो रहा है ना, that is called repeaters, उनको रिपीटर्स बोला जाता है। क्लियर? रिपीटर्स के पास भाई ट्रांसमिशन और रिसीवर दोनों होता है, एक तरह से रिसीव करते हैं और दूसरे जगह से ट्रांसमिट कर देते हैं वो। क्लियर बात समझ आया? This is called as repeaters. Okay, so these are the basic terms which is used in the communication part. कहीं ना कहीं तुमने ये सुना होगा, कहीं ना कहीं तुमने ये पढ़ा होगा, और कम्युनिकेशन पार्ट बहुत इजी है, मतलब ये कहीं ना कहीं हम रिलेट कर पाते हैं हमारे डे टू डे लाइफ से, मोबाइल से, टीवी से, टेलीविजन से, रेडियो एफएम से, ये बहुत रिलेटेबल है, तो बहुत इजी टॉपिक है। ओके, इसके ऊपर इजी क्वेश्चंस बनते हैं। तो क्या ही करना है भाई, फटाफट सारे के सारे नोट्स बना लेना है सारी चीजों का। जैसे मैंने सारा चीज दिया हुआ है यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से, देखो ब्लॉक डायग्राम भी लिखा हुआ है और ब्लॉक डायग्राम को समझा भी दिया कि भाई कैसे काम करता है ये चीज। तो तुमको क्या करना है भाई, ब्लॉक डायग्राम बनाना है, उसके पीछे दो तीन चार पॉइंट लिख देना है, काम खत्म। ओके, अब वहां पे तुम खाली बस उस फंक्शन बताओ भाई वो चीज करता क्या है, बस वही चीज तुमको समझाना और कुछ नहीं करना। क्लियर? समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? हम्म, तो हियर वी आर कंप्लीटेड. तो जैसे मैंने बताया कि भाई बहुत छोटा टॉपिक बनने वाला है कम्युनिकेशन, बहुत इजी टॉपिक है। तो यहां पे हम लोग ने क्या किया, कम्युनिकेशन वाला पार्ट खत्म कर दिया है, एंड हो गया। और साथ ही साथ तुम्हारा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वाला जो टॉपिक है वो भी खत्म हो चुका है। मतलब यहां पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एंड कम्युनिकेशन वाला जो चैप्टर है वो खत्म हो गया। बहुत छोटा सा चैप्टर था, थ्योरेटिकल चैप्टर था, इसलिए हम लोग ने कम लेक्चर में इसको खत्म कर दिया। ओके, जो थियरी वाला पार्ट है वो तुम तक है भाई, तुम अपना नोट्स बनाओ, अपने तरीके से पढ़ो। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन है, कमेंट कर लो, या फिर मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर दो, वहां पे हम लोग डिस्कशन कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझ में आ गई एवरीवन? चलो, सो अगर यहां तक वीडियो देख लिया तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन है, अगर कुछ डाउट नहीं है तो भी कमेंट सेक्शन है, तुम लोग कमेंट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई? चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.